So hey guys, welcome back to my YouTube channel. तो भाई कैसे हैं आप? आई होप कि आप बहुत अच्छे होंगे, आपकी पढ़ाई भी बहुत बढ़िया तरीके से चल रही होगी। तो भाई जैसा कि आप सभी लोगों के डिमांड थी, आपके कमेंट आ रहे थे कि टॉपिक भाई ट्रिक बताइए कि आप टॉपिक पढ़ते कैसे हैं। तो भाई मैंने आपके लिए मध्य प्रदेश वन रक्षक MP SI और जेल प्रहरी में आने वाला सबसे फेवरेट टॉपिक समास, जिसको भाई पढ़ने में कहीं ना कहीं आप लोगों को कन्फ्यूजन होती होगी, भाई उसका मैंने एक पेज में पूरा निचोड़ आपके सामने रख दिया। मैंने नोट्स किस तरीके से बनाए ये भी आपको इसी में पता लग जाएगा, और आपको पढ़ना कैसे है भाई, आपको ट्रिक पढ़ने की समझ में आ जाएगी। और मैं आपको भाई एक ही पेज में इसी सिंगल वीडियो में पूरा का पूरा समास खत्म करने का प्रयास करूंगा। बस आप अंत तक बने रहिएगा, नोट मत कीजिएगा भाई, इसको आराम से समझिएगा क्योंकि पूरा समझने वाले टॉपिक है, ये आपका ग्रामर का टॉपिक है, ठीक है। इसको थोड़ा सा आप लॉजिकल तरीके से पढ़ोगे तो भाई आप देखिएगा सिंगल पेज में आपका पूरा का पूरा टॉपिक मैंने समेट दिया है, ठीक है। आपको करना क्या है, कुछ नहीं करना भाई, आप अंत तक बने रहिएगा। अगर आपकी हिंदी की समास में अगर समास टॉपिक में आपको दिक्कत है भाई, इस वीडियो के बाद आपको दिक्कत नहीं आने वाली, ठीक है। समास पहचानने की जिस तरीके से क्वेश्चन आते हैं कि भाई इसमें कौन सा समास है, ये आपको यहाँ पे क्लियर होने वाला है। आप आराम से क्वेश्चन देख के वहाँ समास बता दो कि इसमें कौन सा समास है। तो भाई चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं आपको बता दूं, अगर आप एमपी के कोई भी एग्जाम को टारगेट कर रहे हैं, चाहे आप एमपी पुलिस कांस्टेबल हो, MP SI हो, एमपी वन रक्षक, पटवारी, पटवारी तो खैर अभी रेगुलर हो गया है, आने वाली कोई भी भर्ती को आप टारगेट कर रहे हैं, इस चैनल को जरूर Subscribe करके रख सकते हैं। यहाँ पे आपको टाइम टाइम पे बहुत सारे अपडेट मैं प्रोवाइड करता रहता हूँ। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको बता दूं भाई समास, ठीक है। आप कोई भी टॉपिक पढ़ो तो उसका भाई सबसे पहले ये दो चीज़ें आप उसकी फाइंड करो, क्या मतलब पहला तो आपका है क्या और क्यों। चाहे आप मैथ्स पढ़ रहे हो, रीजनिंग पढ़ रहे हो, हिंदी पढ़ रहे हो, इंग्लिश पढ़ रहे हो, अदरवाइज आप कोई भी सब्जेक्ट पढ़ रहे हो, टॉपिक का नाम लेके भाई आपके मन में आना चाहिए क्या और क्यों, मीन्स समास क्या है और क्यों है, ठीक है। समास क्या है और क्यों है। सबसे पहले क्या है तो क्या है का आपका जवाब निकलना चाहिए कि समास की आपकी परिभाषा आपके दिमाग में आना चाहिए, जो कि आपकी खुद की परिभाषा हो सकती है, ठीक है। और आप बुक की परिभाषा, कुल मिला के भाई परिभाषा ऐसी हो जो आपको एक लाइन में चीज़ें समझा दे। जैसे कि एक परिभाषा है जब भाई रेगुलर चलती है कि दो से अधिक पदों को मिलाने की प्रक्रिया समास कहलाती है। इस तो आपने पढ़ा ही होगा कहीं ना कहीं, मतलब दो या दो से अधिक पदों को मिलाने की एक प्रक्रिया होती है जो समास कहलाती है, ठीक है, ये भी सही है, ठीक है। अलग अलग अर्थ वाले दो पद, दो पद होते हैं जो अलग अलग अर्थ वाले होते हैं, मैं आपको बताऊंगा कौन से, ठीक है। शब्दों या पदों के पूर्व पद, एक पूर्व पद होता है और एक उत्तर पद होता है। अगर भाई ये दो अगर आपको पद समझ में आ गए तो भाई आपका समास यहीं पे क्लियर है। एक पूर्व पद होता है, एक उत्तर पद होता है, कि मेल से बना तीसरा शब्द, ठीक है, समास कहलाता है, खत्म, ठीक है भाई। अलग अलग अर्थ वाले दो शब्द या पदों पूर्व पद उत्तर पद के मेल से बना तीसरा शब्द समास कहलाता है। इतना ही है भाई समास। समास का अगर क्या वाला वर्ड आए तो आपका इस दिमाग में ये आना चाहिए, ठीक है। और बात करें क्यों, तो भाई क्यों बनाया गया, क्योंकि भाई पदों को जोड़ने में प्रॉब्लम हो रही थी। ये आप इतना समझो कि पदों को जोड़ने के लिए समास का प्रयोग किया जाता है, क्योंकि एक शब्द के दो अलग अलग अर्थ निकलते तो उनको लोकोक्ति विभक्ति और कारक चिन्ह से, ठीक है, विभक्ति और कारक चिन्ह से जोड़कर उनको एक पूर्ण पद बनाया जाता है जिसको समास कहते हैं। तो आपको क्या का आंसर मिल गया और क्यों का आंसर मिल गया, बस भाई आपका यहाँ पे पूरा क्लियर है समास। बस आपको थोड़े एग्जाम्पल समझने हैं, उनके भेद को समझना है, इतना ही समास है भाई, यहीं से आपके पूरे क्वेश्चन बन जाएंगे, ठीक है। सबसे पहले आपको बता दूं पूर्व पद क्या होता है और आपका उत्तर पद क्या होता है। किसी भी शब्द का पहला पद जिसका कोई एक संपूर्ण अर्थ निकले वो आपका पूर्व पद कहलाता है, और इसका भाई उत्तर पद इसका एक अंतिम अर्थ निकले वो आपका उत्तर पद कहलाता है। जैसे कि भाई यहाँ आप देख सकते हैं, और उसका जो इन दोनों से मेल से जो बने वो आपका समस्त पद कहलाता है। छोटा सा एग्जाम्पल है, यहाँ से आप समझ जाओगे। जैसे कि देशभक्ति, देशभक्त एक समस्त पद है, एक पूर्ण पद है जिसका भाई आपने विग्रह किया, पूर्व पद आपका क्या निकला, देश निकला पूर्व पद जिसका एक पूर्ण अर्थ निकलता है, और भक्त जिसका एक संपूर्ण अर्थ निकलता है। तो देश आपका पूर्व पद हो गया और उत्तर पद आपका भक्त हो गया, तो ऐसे मिलकर आपका देशभक्त बन गया, ठीक है। सेम भाई यहाँ पे नीला गगन, इन दोनों के भी अर्थ अलग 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 अर्थ हैं, ठीक है, पर इन्होंने आपका पूर्व पद उत्तर पद का उत्तर पद को आपने मिलाया तो यहाँ पे ये नील गगन बन गया, ठीक है। सेम भाई अगर वीडियो क्वालिटी अच्छी नहीं आ रही तो भाई आपको तीन सौ साठ चार सौ अस्सी में उसको देख सकते हैं, आपके सामने क्लियर वीडियो दिख जाएगी, ठीक है। राष्ट्र नायक ये आपका पूर्व पद हो गया और आपका उत्तर पद हो गया, इससे मिला के भाई आपका राष्ट्र नायक एक संपूर्ण समस्त पद बन गया। सेम भाई क्वेश्चन इस तरीके से भी आता है और एक क्वेश्चन ऐसा भी आता है, समस्त पद दे देगा या फिर आपको विग्रह दे देगा, जैसे कि यश को प्राप्त, इसका समस्त पद क्या कहलाएगा, तो यश प्राप्त, यश प्राप्त दे देगा तो आपको विभक्ति चिन्ह लगाकर उसको समास विग्रह करना होता है। इसी विभक्ति चिन्ह के ऊपर लगभग तत्पुरुष समास के छह अर्थ निकलते हैं जो आपको मैं आगे बताऊंगा। सिंगल वीडियो में भाई हर चीज सीखने वाले हो, ठीक है। उसके बाद असफल, ये आपका समस्त पद है, इसका अगर बोल दिया कि विग्रह करे बताओ तो जो सफल ना हो उसको असफल कहते हैं, खत्म, ठीक है। दोपहर मतलब दो पहरों का समाहार दोपहर कहलाता है। ये आपके कुछ एग्जाम्पल थे जिससे मैंने आपको बताया कि भाई समस्त पद क्या होता है, विग्रह क्या होता है, पूर्व पद क्या होते हैं, उत्तर पद क्या होते हैं और समस्त पद क्या होता है। इतना आपको समझ में आ गया तो भाई आपका समास आधा क्लियर यही हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एक छोटा सा एग्जाम्पल और समझ सकते हैं आप, जैसे कि कारक चिन्ह क्या होते हैं, लोकोक्ति चिन्ह क्या होते हैं, सॉरी विभक्ति चिन्ह क्या होते हैं। तो एग्जाम्पल है जैसे कि एक वर्ड है नीलकमल, ठीक है, आपको दे दिया क्वेश्चन कि नीलकमल, इसका आप, आप पूछ ले कि ये कौन सा शब्द है, तो आप वहां पे क्वेश्चन लगाओगे ये समासिक पद है, समासिक पद है। यहाँ पे पटवारी में इस शब्द ने धूम मचा दी थी, समासिक पद से रेगुलर समास से क्वेश्चन आ रहे थे, ठीक है। अगर इससे पूछा जाए कि भाई इसका विग्रह क्या होगा, ठीक है, उसके बाद आपने लगाना है नीला कमल, इस तो आपको पता है नीला कमल भाई अलग ही दिख रहा है, पर आपको भाई यहाँ पे कारक चिन्ह लगाना जो कि है और जो, मतलब नीला है जो कमल, ठीक है, तो ये आपके कारक चिन्ह होगा है और जो, इन दोनों को मिला के आपने इनका विग्रह कर दिया और उसका संपूर्ण अर्थ निकला नीला है जो कमल अर्थात नील कमल, ठीक है। तो यहाँ से आपका एक एग्जाम्पल समझ गया क्या कि कारक चिन्ह किनको कहते हैं और विभक्ति चिन्ह क्या कहते हैं। इन्हीं को भाई कारक चिन्ह भी कहते हैं और विभक्ति चिन्ह, मतलब ये शब्द को विभक्त कर रहे हैं अलग अलग, आप ऐसे याद रख सकते हैं, विभक्त मतलब अलग अलग करना, ठीक है। तो यहाँ अलग अलग कर रहे हैं है और जो, तो इनको विभक्ति चिन्ह कह सकते हैं, और कारक चिन्ह मतलब बीच में एक कारक के बाधा बन रहे हैं, ठीक है, तो ये आपके कारक चिन्ह हो जाते हैं। ऐसे आप ट्रिक से याद रख सकते हो। उसके बाद भाई आता है आपके सामने कि आप उनके भेद कितने प्रकार के होते हैं, ठीक है। तो आपको याद होना चाहिए, आपको पता होना चाहिए कि, कि समास के टोटल भेद छह प्रकार के होते हैं। एग्जाम्पल में आता है, आप एग्जाम में आता है सॉरी, कितने प्रकार के होते हैं, छह भाग होते हैं, छह भेद होते हैं सॉरी, ठीक है। कौन कौन से, याद करने की ट्रिक क्या है भाई, जैसे कि इसी सीक्वेंस में आपको याद करना है। अव्यय, अव्यय भाव, तत्पुरुष, कर्मधारा, तीन बोले अपने, सेम भाई, फिर द्विगु द्वंद्व बहुव्रीहि, खत्म, ठीक है। याद करने की टेंशन करता, अव्यय भाव तत्पुरुष कर्मधारा, अव्यय अव्यय भाव तत्पुरुष कर्मधारा, द्विगु द्वंद्व बहुव्रीहि, इतना आपको याद करना है। अव्यय भाव से अब इनको, इनकी जो डेफिनेशन आपको भाई इजी इजी में वन वन लाइन में याद करना कराने का आपकी ट्रिक बताऊंगा आपको कैसे याद करना है, ठीक है। अव्यय भाव तत्पुरुष कर्मधारा, ये चीज़ तीन चीज आपको बार बार इनको बोलोगे भाई रट जाएंगे आपको। अव्यय भाव तत्पुरुष कर्मधारा, द्विगु द्वंद्व बहुव्रीहि, द्विगु द्वंद्व बहुव्रीहि, ठीक है। याद कैसे करना है, अब आगे आपको इतना याद हो गया छह भेद होते हैं। इसके आगे भाई इनकी डेफिनेशन क्या है, मीन्स अव्यय भाव समास में क्या होता है। अव्यय भाव से आपको समझ में आ रहा है कि अव्यय, अव्यय मतलब आ, आ मतलब पहला, ठीक है, ऐसा आप इसको याद रख सकते हैं। अव्यय, अव्यय मतलब पहला, अव्यय मतलब पहला, ठीक है। इसमें क्या होता है, पूर्व पद प्रधान होता है। अव्यय भाव समास में इसका पूर्व पद प्रधान होता है, इतना आपको याद रखना है बस। अव्यय भाव समास में पूर्व पद प्रधान होता है, ठीक है। इसका एग्जाम्पल है प्रतिदिन और अनुरूप, ठीक है। इस ये एक शब्द है प्रतिदिन और एक अनुरूप एक शब्द है। इसका प्रति जो है पूर्व पद है ये, ठीक है। आपने अभी यहाँ पे देखा है भाई पूर्व पद उत्तर पद किसको कहते हैं, तो इसका पूर्व पद ये हो गया और दिन आपका आ, उत्तर पद हो गया, ठीक है। तो पूर्व पद मतलब पहला पद जो है वो प्रधान होना चाहिए। प्रति इस शब्द में प्रति एक प्रधान शब्द है जिसके जिसके कारण ये जो समास है अव्यय समास, अव्ययभाव समास के अंतर्गत आ जाएगा। सेम भाई अनुरूप, ठीक है, अनुरूप, ठीक है। यहाँ पे आपका उत्तर पद हो गया आपका अनु पूर्व पद हो गया अनुरूप और उत्तर पद हो गया आपका रूप। तो इसी प्रकार भाई ये एग्जाम्पल एग्जाम में अगर आते हैं इस टाइप के एग्जाम्पल और भी होते हैं, आप बुक से लगाइएगा, आपको भाई ट्रिक्स, अगर आप इस ट्रिक से सॉल्व करोगे तो भाई हर एक क्वेश्चन का आपका आंसर आने वाला है, ठीक है। सेम सेकंड की बात करें तत्पुरुष, अगर आपने ये तीन तीन याद कर लिए, तीन तीन का फैक्टर बनाए, ठीक है, इनको डिवाइड कर लें तीन तीन में है भाई ये छह पर याद करने की ट्रिक बता रहा हूँ कि आप इनको तीन तीन डिवाइड करेंगे। जैसे कि बड़े बड़े हो गए अव्यय तत्पुरुष कर्मधारय, थोड़ी बड़े बड़े हैं तो इनको आपने ऊपर रख लिया, द्विगु द्वंद्व बहुव्रीहि छोटे छोटे इनको आप नीचे रख लिया, तो अव्यय भाव तत्पुरुष कर्मधारा, ठीक है, द्विगु द्वंद्व बहुव्रीहि, समास खत्म। तत्पुरुष में क्या होता है आपको याद रखना, तत्पुरुष, तत्पुरुष मतलब पुरुष को याद रखना, पुरुष मतलब भाई बहुत सारे, ठीक है, इतना याद रखें, पुरुष मतलब बहुत सारे, पुरुष समास। तत्पुरुष समास में क्या होता है, टोटल ये छह प्रकार के इनके कारक चिन्ह होते हैं। कारक चिन्ह के बेस ऊपर क्वेश्चन आते हैं। इसकी ट्रिक कैसी ये भी मैं आपको बताऊंगा। तत्पुरुष आप इतना रखें, तत्पुरुष में क्या होता है, इसका उत्तर पद प्रधान होता है, मतलब जैसे कि इसका पहला पद है तो इसका उत्तर पद है तो ये प्रधान होता है। इसमें कारक चिन्ह लुप्त होते हैं। कारक चिन्ह कौन से भाई, ये वाले चिन्ह है ना, है जो मैं के, इस टाइप से है ना, ने मैं पर, इस टाइप के चिन्ह होते हैं, इसमें प्रधान होते हैं, लुप्त होते हैं। लुप्त मीन्स इनमें बाधाएं बनते हैं बीच में, ऐसे आपको याद रखना है, ठीक है। जैसे कि इसका एग्जाम्पल एक छोटा सा यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा भी, और राजकुमार, ठीक है। जैसा कि ये राजकुमार का क्या आएगा भाई आपका, जैसे कि राजा का कुमार, ठीक है, अर्थात राजकुमार। तो भाई इसमें क्या आएगा क्वेश्चन, जैसे कि आपको सीधा सीधा जी दे देगा कि राजा का कुमार या फिर राजकुमार कौन से समास के अंतर्गत आता है। आपको सामने दे देगा द्विगु, द्वंद्व, तत्पुरुष और कर्मधारा। अगर भाई ऐसे दिए हैं ना, जैसे कि कर्मधारा दिया, द्विगु दिया और जैसे द्वंद्व दिया, और अगर अगर इसमें कारक चिन्ह नाम एक के इस टाइप से आ रहा है तो भाई डायरेक्ट आंख मूंद के तत्पुरुष लगा देना सही हो जाएगा आपका। पर अगर तत्पुरुष के अंदर उन्होंने दे दिया कि संप्रदान है अपदान है, तो ये आपको मैं आगे बताऊंगा, ठीक है। तो इसमें आप ऐसे याद रख सकते हैं, इसको पहचानने की ट्रिक क्या है, अव्ययभाव को पहचानने की इसका उत्तर उत्तर पद का प्रधान होना चाहिए। तत्पुरुष को पहचानने की क्या ट्रिक है, इसमें का की की वगैरह लगा होना चाहिए, जिसको आप कारक चिन्ह या फिर आपका विभक्ति चिन्ह कहते हैं, जो कि राजा का कुमार, राजा का कुमार, राजकुमार, ठीक है, इसमें लगा हुआ है कारक चिन्ह। उसके बाद कर्मधारा, कर्मधारा समास के अंतर्गत क्या आता है, इसका उत्तर पद प्रधान और पूर्व उत्तर, ठीक है, इसमें क्या रहता है, इसका उत्तर पद प्रधान रहता है, मतलब बाद वाला, इसका भी उत्तर रहता है, इसका भी उत्तर रहता है, ठीक है, आगे आप समझोगे। पर इसमें एक चीज रहती है विशेष, इसमें जो पूर्व पद उत्तर पद का उपमान उपमेय से संबंध रखता है। अब ये उपमान उपमेय क्या है, आपको मैं छोटा सा डेफिनेशन देके समझाने का प्रयास करता हूँ। जैसे कि इसका ही अपन ले लेते हैं, ठीक है, उपमान उपमेय आपको ये समझना पड़ेगा भाई, इसकी बहुत शॉर्ट ट्रिक है, आपको बताऊंगा मैं। जैसे कि संबंध बताता है, जैसे कि चरण कमल, इसका एग्जाम्पल है कर्मधारा का चमल, चरण कमल, कमल कमल, वही अपन यहाँ पे देख रहे थे कमल, ठीक है, ये आपका चरण कमल, कमल के समान चरण, ठीक है, चरण सॉरी इस टाइप से आएगा ये, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्या समझना है, उपमान क्या होता है, उपमेय क्या होता है। आप सीधा से याद रखिए, उपमान उपमेय मतलब जिस जिसमें किसी चीज़ की तुलना की जा रही हो, कमल से तुलना की जा रही किसकी, चरण की, अर्थात चरण कमल, ठीक है। तो उपमान याद रखो आप, उपमान मतलब मान, मतलब सम्मानीय, ठीक है, मान से आप याद रखते हो, सम्मानीय मतलब बड़ा होता है कोई चीज़, ठीक है। और उपमेय मतलब छोटा, छोटा क्यों कहती है, क्योंकि इसमें मान लगा तो ये बड़ा हो गया, ये छोटा, मतलब ट्रिक बता रहा हूँ आपको याद करने की। मतलब ऐसा है कि मान वाला बड़ा शब्द होगा जिससे तुलना की जाएगी, जिससे भाई कोई बड़ी चीज़ से तुलना की जाती है, ठीक है। और एग्जाम्पल समझ सकते हैं इसकी चांद की तुलना मोहिनी की तुलना चांद से की जा रही है कि मोहिनी चंद्र के समान सुंदर है। इस टाइप से आप जो चीज़ बड़ी होती है, जैसे चांद बड़ा तो मान, उसके सामने मान लग जाएगा। ऐसे ही भाई कमल, कमल होगा आपका उपमान और उपमेय होगा आपका चरण। चरण छोटे हैं, कमल बड़ा है, कमल से तुलना की जा रही है, सेम भाई उपमान उपमेय का संबंध होता है। तो इसमें संबंध है कमल के समान चरण, अर्थात चरण कमल, इसमें तुलना की जा रही कमल से, किसकी, चरण की। चरण जो है कमल के समान है, अर्थात चरण, चरण कमल। कर्मधारा समास आपका यहाँ पे एंड हो जाएगा, ठीक है। पहचानने की ट्रिक आपको बता दिया है, एग्जाम्पल आप इसकी बुक से लगा लीजिएगा भाई, आपको सेम टू सेम कहीं ना कहीं बहुत सारे एग्जाम्पल मिल जाएंगे, आप वहाँ लगाइएगा, आपके हर एक क्वेश्चन सही होने वाला है, ठीक है। यहाँ तक आपको चीज़ समझ में आ गई होगी। बात करें भाई द्विगु, द्वंद्व और बहुव्रीहि, ये भाई बहुत छोटे छोटे समाज हैं, समास हैं। यहाँ पे पूर्व पद संख्यावाचक होता है, द्वंद्व यहाँ पे आपको देखना है, ठीक है। द्वंद्व, द्विगु, इन दोनों में भाई अगर आपको कंफ्यूजन होती है, आप पहले द्वंद्व देखो। द्वंद्व मतलब दोनों में आप भाई ये देख सकते हैं आपके द्वा लगे हैं, ठीक है।
द्वंद्व में दोनों में ये चिन्ह लगे हुए हैं, तो द्वंद्व मतलब दोनों, दोनों मतलब दोनों समान, दोनों एक से दिख रहा है ना भाई, ये आप देख सकते हो, ये बिंदी अगर ना लगाएं अपन तो दा और दा ये दोनों एक से हैं, तो आप ऐसे देख सकते हैं कि दोनों पद एक से होते हैं, दोनों पद प्रधान होते हैं द्वंद्व समास में, जैसे कि माता पिता, इनके सामने ये चिन्ह लगा रहता है, इसको कहते हैं योजक चिन्ह, ठीक है, योजक चिन्ह कहते हैं इसको। तो माता भी और पिता भी दोनों प्रधान है, इस शब्द में दोनों प्रधान है, किसी एक के बिना किसी एक के मतलब किसी एक के बिना भी डायरेक्ट वर्ड पूरा नहीं होता अगर योजक चिन्ह लगा है तो। जैसे कि खान पान, ठीक है, खान पान, इनके सामने योजक चिन्ह, आँख, आँख कान, ठीक है, ये एग्जाम्पल आपको बुक में मिल जाएंगे, कहीं भी कोई भी बुक में मिल जाएंगे। तो ये है द्वंद्व मतलब इसके सामने दोनों चिन्ह लगे भाई, इसको आप योजक चिन्ह मान लो और दोनों समान होते हैं। सेम भाई द्विगु, द्विगु मतलब कि संख्यावाचक, द्विगु को थोड़ा आपको संख्यावाचक से याद रखना पड़ेगा, जिसका पहला पद पूर्व पद संख्यावाचक हो वो द्विगु समास हो जाएगा। जैसे कि दोपहर, दो पहरों का, यहाँ पे मैंने आपको एग्जाम्पल भी बताया था, दो पैरों का समाहार मतलब दोपहर, ठीक है, दो वाली बात आ गई, दो मतलब एक गिनती है। सेम भाई चौराहा, चार, सेम भाई इसको आप देख सकते हो, द्विगु समास हो गया आपका, द्वंद्व भी हो गया। बात करें भाई बहुब्रीहि, बहु मतलब बहुब्रीहि मतलब किसी तीसरे की बात की जा रही है, ठीक है, बहुब्रीहि में किसी तीसरे की, कोई पद प्रधान नहीं होता इसमें, कोई पद प्रधान नहीं होता, तीसरे की बात होती है, तीसरे की बात होती है। जैसे कि इसमें तो भाई बात करने की आप कर सकते हो, कोई प्रधान नहीं होता इसमें, कोई प्रधान नहीं है। उसके बाद तीसरे की ही बात हो रही है, बात कुछ और चल रही है, तीसरे की बात चलती है यहाँ पे, ठीक है, लोकोक्ति टाइप आप मान सकते हो। जैसे कि लंबोदर, शब्द तो लंबोदर है, पर इसका जो समास विग्रह करेंगे लंबा है उदर जिनका, ठीक है, अर्थात बात तीसरे की श्री गणेश की बात हो रही है, समझ सकते हो आप यहाँ पे। तो यहाँ पे आपका जब तीसरा शब्द निकलता है तो यहाँ पे आपका बहुब्रीहि समास आ जाता है। ऐसे आप इन छह की छह समास को याद रख सकते हो। इस वीडियो को भाई आप बार बार देखना, दो तीन बार आप देखोगे ना तो आपको चीज़ें रट जाएंगी, ठीक है। बात करें भाई, जैसे कि अपन ने याद यहाँ पे छह तो छोड़े थे तत्पुरुष समास को, ठीक है, तत्पुरुष समास को छोड़े थे कि यहाँ पे छह जो होते हैं वो कौन कौन से होते हैं। समास पहचानने की ट्रिक भाई यही है, आप इनको याद करोगे भाई आपको देखना एक एक एग्जाम्पल से समझ में चीज़ें आने लगेगी। पूरे के पूरी बुक का भाई मैंने एक पेज में निचोड़ रख दिया, आप इतना भी पढ़ लेते हो ना भाई आपका पूरा समास यहीं से क्लियर हो जाएगा। आपको अदर टॉपिक के भी नोट्स सेम टू सेम इसी तरीके से बनाना है। आप इस तरीके से वन वन लाइन में नोट्स बनाइए और चीज़ों को रिवाइज कीजिए, यहीं से आपकी हर एक चीज़ कवर होने वाली है। तत्पुरुष समास छह टाइप के होते हैं, आपको पता है, कर्ता और अब संबोधन, इनका भाई कम यूज होता है, कुछ कुछ बुक में इनके चीज़ें दिए भी हैं, कुछ टीचर पढ़ाते भी हैं और कुछ टीचर नहीं भी पढ़ाते, पर जो इंपॉर्टेंट है भाई ये है कर्म, ठीक है। कर्ता से अपन याद कर सकते हैं, कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए अपदान से अलगाव चिन्ह आता है इसमें, संबंध का की के अधिकरण में पर, बस यहाँ तक आप याद रख सकते हैं, इनको ना भी करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं इन दोनों को, ठीक है। तो इसका यूज कहाँ होता है, आप इसको याद करने की ट्रिक बता रहा हूँ। जैसे तत्पुरुष समास आया, इसमें भाई ये आपके आपने देखा होगा ऊपर विभक्ति चिन्ह, विभक्ति चिन्ह इसी के अंदर आते हैं। टोटल छह टाइप के विभक्ति चिन्ह होते हैं। कर्ता जैसे कर्म को, कर्म को करण से, ये विभक्ति चिन्ह है। संप्रदान के कैसे आएंगे ये भी बताऊंगा मैं आपको, ठीक है। अपदान से, संबंध का की के अधिकरण में पर और संबोधन ए हरे, ये तो आपको नहीं देखना है। तो इसमें क्वेश्चन कैसे आते हैं, कर्म तत्पुरुष समास कौन से नंबर का तत्पुरुष समास, ये भी क्वेश्चन तो आप द्वितीय लगा सकते हो। पहला तत्पुरुष मेन तत्पुरुष पहला कहलाता है, द्वितीय, तृतीय, चतुर्थ, पंचम, छठवा, आ, मतलब आप देख सकते हो, ठीक है, सप्तमी, ठीक है, first second third fourth fifth six और सेवन, सप्तमी अधिकरण आ जाता है आपका। इसको याद कैसे करना है, कर्ता को यहाँ लगाएं पर इसका भाई काउंट नहीं करना है, क्योंकि ने शब्द से बहुत कम देखने को मिलता है क्वेश्चन आते हैं, और भाई इसको अभी भी ये अपवाद के अंतर्गत आता है कर्ता और असंबोधन, तो आपको इसको ज़्यादा फोकस नहीं करना, आपको इनमें फोकस करना है कि नंबर ऑफ क्वेश्चन यहीं पे ज़्यादा देखने को मिलते हैं, ठीक है। यहाँ से जब भी क्वेश्चन आते हैं ना तो भाई वो अपवाद में चल जाते हैं, आप देखना होगा यहाँ के नंबर या तो कट जाते हैं या तो ऑप्शन मैचिंग नहीं होते, ऐसी दिक्कत इन क्वेश्चन में आती जब भी आती है, पर वो आजकल भाई यहाँ से क्वेश्चन कम ही देखने को मिलते हैं। और अभी एमपी पी फॉर पटवारी में भी भाई यहीं से क्वेश्चन आते हैं, आपको रेगुलर तरीके से मैं आपको बता दूं। जैसे कि आपको याद क्या करना, कर कर्ता ने कर्म को, सिर्फ कर्ता फ्लोइंग के लिए आप याद रख सकते हैं कि कर, जैसे कि आपने पहले से पढ़ा होगा तो कर्ता आपको फ्लोइंग के लिए आप याद रख सकते हो। कर्म को करण से कि अपसंप्रदान के लिए अपदान से अलगाव चिन्ह आता है संबंधन संबंध का अधिकरण में, ठीक है, याद हो गया। अब एग्जाम्पल देख सकते हैं इसकी डायरेक्टली, जैसे कि यश को प्राप्त, जैसे क्वेश्चन आएगा यश प्राप्त में कौन सा, यहाँ से आप देख सकते हैं यश प्राप्त में कौन सा समास है, तो एग्जाम्पल दे देगा आपका संप्रदान अपदान कर्म और आपका ये, अगर आपको ये चीज़ें याद हैं कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए, तो आप डायरेक्ट निकाल लोगे कर्ता ने कर्म को, कर्म मतलब यश को प्राप्त करने वाला, को आ रहा है, को मतलब विभक्ति चिन्ह, को काय में आता है, कर्म आता है आपका कर्म समास, सही समझ गए। बस ऐसे ही आपको याद करना है एक लाइन में, आप सिर्फ इनको फोकस करें, ठीक है, इनको याद करें। एग्जाम्पल तो छोड़ दें भाई, जरूरी नहीं कि यही आए, पर आपने अगर ये चीज़ पकड़ ली तो भाई यहाँ पे कोई भी एग्जाम्पल आ जाए आपको हर एक एग्जाम्पल बन जाएगा। ये तो मैंने कुछ नंबर ऑफ हाईलाइट एग्जाम्पल थे जो नंबर ऑफ क्वेश्चन जो एग्जाम में आते हैं, तो भाई इनको मैंने लिया है। पटवारी में भी यहाँ से ये वाला क्वेश्चन राजकुमार का आया था और एक यश प्राप्त का आया था, तो मैंने इसको उठा लिया, ठीक है। तो अगर आपको ये चीज़ याद हो गई तो भाई यहाँ पे आप आराम से कोई भी एग्जाम्पल पकड़ लोगे। सेम करण से अगर आता है, जैसे कि रेखांकित, रेखा से अंकित, आपको से पकड़ना है, से से काय में आता है करण से, तो आपका करण तत्पुरुष समास आंसर, ठीक है। प्रयोग के लिए शाला, जैसे कि एग्जाम क्वेश्चन आया प्रयोगशाला में कौन सा समास है, तो अपने अपने इसको विभक्ति चिन्ह में विभक्त किया, प्रयोग के लिए शाला, प्रयोग के लिए शाला, आपने के लिए एक विभक्ति चिन्ह है, ठीक है, के भी आ रहा है लिए भी आ रहा है, तो यहाँ पे के के भी आता अब और अलगाव चिन्ह उसका ले भी लिए भी आता, तो आपका संप्रदान यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है, के लिए, समझ रहे हैं ना भाई बात को, के लिए संप्रदान के अंदर आता है और उसके बाद ये आपका प्रयोगशाला में जाएगा। सेम भाई आपका धन से हीन, धनहीन दे दिया और आपसे अपन ने उसको विभक्त किए, धन से हीन से पकड़े अपन ने और से मतलब अपदान, ठीक है। संबंध का की के राजा का कुमार, अपन ने ऊपर एग्जाम्पल भी देखा था, राजकुमार दे दिया आपको एग्जाम्पल में, क्वेश्चन पूछा कौन सा समास है, आपने राजा का कुमार किया, का पकड़ा, का मतलब संबंध का, का मतलब संबंध का की के, ठीक है, खत्म। रानी की राजकुमारी, ऐसा भी हो सकता है, मतलब का की क्या हो सकता है, ठीक है। सेम अधिकरण, अधिकरण में इसको याद करने की ट्रिक भी आपको बताता हूँ, ठीक है। अधिकरण में पर, ठीक है, पुरुष में उत्तम, पुरुषोत्तम दे दिया आपको एग्जाम्पल, एग्जाम में क्वेश्चन, आपने उसको विभक्त किया, पुरुष में उत्तम जो होता है वो पुरुषोत्तम कहलाता है, आपने में पकड़ा और अधिकरण में, खत्म। ये था भाई आपका पूरा का पूरा समास। इसमें भाई आपको सिर्फ तीन जगह दिक्कत आने वाली है, मैं आपको बताता हूँ कहाँ पे, वो आपको कैसे करना है ये भी मैं आपको बताऊंगा, और आप बोलोगे तो उसके लिए ट्रिक आपको बता दूंगा। पर यहाँ पे आपको एक बार एक चीज़ और आप देख सकते हैं, यहाँ पे याद करने की ट्रिक क्या है। आप इसको पकड़ें और इसको पकड़ें, पर इनका यूज़ नहीं करना है, मैं आपको पहले बता दूँ, फोकस आपको इन पे करना है। जस्ट फ्लो बनाने के लिए आप कर्ता और अधिक संबोधन को ले सकते हैं। कर्ता, कर्ता ने कर्म को करण से, इतना तो आपको याद होगा। कर्ता ने, कर्ता ने मतलब कोई करता है जिसने कर्म को, कर्म, कोई कर्म को, ठीक है, कोई करता है, कोई व्यक्ति विशेष है, कोई करता है, व्यक्ति को करता ही कह सकते हैं। कर्ता ने, कर्ता ने किसी कोई व्यक्ति ने या कर्ता ने कर्म को, कोई काम को, करण से, करण से मतलब कोई विधि होगी उसकी, करण से उसने किया, ठीक है, ऐसे याद रख सकते हैं। यहाँ तक हो गया। कर्ता ने कर्म को करण से, संप्रदान के लिए अपदान से। संप्रदान सा मतलब एक बड़ा शब्द है, सा मतलब आ के बाद ही आता ना भाई, सा नीचे आता है, ठीक है, बहुत नीचे आता है, मतलब बड़ा शब्द है। आ मतलब पहले नंबर में आता है, आई यू, तो छोटा शब्द है, छोटा शब्द इसलिए से, से मतलब सिंगल है, सिंगल मतलब छोटा, ऐसे याद रख सकते हो आप, ठीक है। आ मतलब छोटा है तो से सिंगल, और संप्रदान मतलब सा बड़ा शब्द है तो के लिए, के लिए मतलब ये बड़ा आ रहा है, ऐसा आप संप्रदान अपदान को याद कर सकते हो। मैंने भाई ऐसा ही किया था इसको। कर्ता ने कर्म को करण से, संप्रदान के लिए अपदान से, संबंध का, किसी का संबंध किसी से, ऐसा याद रख सकते हो। संबंध का अधिकरण में, अधिकरण में, ठीक है, किसी की भूमि में अधिकरण कर लेना, ठीक, अधिकरण में, किसी का अधिकरण में, ऐसा आप याद सकते हो। ये सप्तमी सप्त नंबर का होता है। इसको भाई आप बार बार पढ़ना, यही आपकी पूरे के पूरे समास का फैक्टर है। क्वेश्चन अधिकतर यहीं से आते हैं क्योंकि तत्पुरुष समास के अंदर बहुत ही कम ज़्यादा डिटेल में जाते हैं, बाकी सब चीज़ों को ये पता होता है। क्वेश्चन आपके अगर गलत होंगे तो यहाँ से होते भाई, यहाँ से आपके एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होने वाले हैं। आपको अगर यहाँ पे कंफ्यूजन है तो उसको बार बार पढ़ें, यहीं से आपको चीज़ें देखने को मिल जाएगी। तो भाई ओवरऑल यहाँ पे आपका समास खत्म होता है। देख सकते हैं भाई मैंने कितने कम समय में आपको चीज़ें समझाने का प्रयास किया है। अगर आपको वीडियो पसंद आती है, मैं आपको फिर से बता दूँ, ऐसे ही भाई आपको नोट्स बनाना है, इसी तरह की वन लाइनर नोट्स में आपको हर एक टॉपिक पढ़ना है, ठीक है। आप बताइएगा आपको किस टॉपिक में दिक्कत आ रही है, मैं उसके ऊपर एक और इसी तरीके से छोटी सी वीडियो में आपको पूरा का पूरा टॉपिक क्लियर करने का प्रयास करूंगा। जरूर बताइएगा कमेंट करके कैसी लगी वीडियो, आपको क्या बेनिफिट मिला, और एग्जाम्पल आप जरूर लगाइएगा, वहाँ से आपका हर एक क्वेश्चन आपको देखने को मिलने वाले हैं। यहाँ पे मैं एक चीज़ ऐड करना चाहूँगा, जैसे कि अंतर रहते हैं एक कर्मधारा समास, द्विगु समास और द्विगु समास, ठीक है, कर्मधारा समास और बहुव्रीहि समास कहीं से सिमिलर आपको देखता है, तो भाई यहाँ पे आप थोड़ा सा स्किप कर सकते हैं चीज़ें। आप थोड़ा सा इनकी डेफिनेशन पढ़ना, अगर नहीं आ रही समझ में तो फिर भी आप मेरे को कमेंट करना, मैं इनके ऊपर छोटी छोटी ट्रिक दे दूंगा आपको दो दो तीन तीन मिनट की, तो वहाँ से आपको चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। द्विगु, बहुव्रीहि और द्विगु और कर्मधारा, यहाँ पे आपको कंफ्यूजन देखने को, क्योंकि इनके जो एग्जाम्पल हैं सिमिलर होते हैं, कहीं यहाँ कंफ्यूजन आपको देखने को मिल सकती है। बाकी ओवरऑल आपका समास इतना ही है, आप इतना पढ़िए, आपको हर एक क्वेश्चन यहाँ से देखने को मिल जाएगा। तो भाई वीडियो को रखते हैं यहीं तक। बताइएगा वीडियो कैसी लगी। चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सपोर्ट कीजिएगा। भाई मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।